अप्टेशन करना भी स्टार्ट कर दिया होगा तो गाइस अभी अभी एक और नोटीस आया है डबल ले ट्रिपल्स की वेबसाइट पर आज की वीडियो में उसके बारे में बात करने वाला हूं तो गाइस यहाँ पर आपको UG Counseling के उपर आना है तो जैसे ही आप UG Counseling के उपर आओगे यहाँ पर आप देख सकते हो जो seat matrix है वो आ गया है तो बहुत सारी students यह कहरे थी कि भाया जो कुछ states के colleges हैं वो choice filling के अंदर अभी तक नहीं आ रहे हैं तो मैंने अपनी पिछली वीडि regarding registration unlocking facility तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस notice में क्या लिखा हुआ है उसको हम डिटेल में देखते हैं आपर तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह notice जो है वो 11 नावंबर 2022 को आया है यहाँ पर यह कहा गया है kindly attention candidates who are already registered and submitted their application forum for AACCC UG counselling and wanted to add it to correct the submitted information अब क्या किया है बहुत सारे students के मेरे पास सुबह से queries आ रही थी जिनको counselling करवाना नहीं आता था उन्होंने भी क्या किया है registration forum खुद से बढ़ लिया और 2-3 चीज़े क्या कर दी उसके नर गलत कर दी तो यह जो notice है यह उन students के लिए है जिन students ने गलती करिए और वो edit या correction करना चाहते हैं तो यहाँ पर यह कहा गया है candidates who are who are advertised filled their wrong information or want to edit या modify the information submitted in registration forum of AACCC UG counselling 2022 are being further granted an opportunity to edit या correct their registration application forum तो guys उनके लिए एक opportunity है जो उनका registration forum है उसको edit या correct करने के लिए फिर उसके बाद में यह कहा गया है the candidate who submitted their application forum but not still lock their choices can avail their facility from 5 शाम को 5 बज़े से लेके 11 नौंबर से लेके 14 नौंबर को दोपेर के 12 बज़े तक तो यह चीज़ याद रखनी है उनको और यह जो facility है वो सिफ और सिफ वन टाइम measure है after availing said faculty once no further request in this regard will be attended by the AACC ministry of IUs तो यहाँ पर मैं बताऊं सिदह सिदह हुआ क्या है बहुत सारे students में call किया होगा AACC UG counselling को कि sir हमसे यह गलती हो गई यह गलती हो गई तो हर साल की तेरा जो AACC counselling जो होती हो फर्स्ट राउंड के अंदर क्या करती है रजिस्ट्रेशन को एक बार वापस से अनलोक करती है फिर उसके बाद में guys आप चाहिसे कितनी ही गलती कर लो सेकेंड राउंड ने थर्ड राउंड फिर वापस से जो एक रजिस्टेशन अनलोकिंग वाला प्रोसेस होता है वो नहीं होता है तो इस चीज़ का आपको धियान रखना है यह जो मेजर है वो सिपोर्ट सी बन टाइम मेजर है और आपको सतरकता से आपको अपना सेक्षन तो आपको क्या करना है अवेलेबल सर्विस सेक्षन के उपड़ जाना है वाँ पर रजिस्टेशन अलोकिंग नाम का एक ऑप्षन आ रहा होगा उसके उपर क्लिक करना है वाँ से जाकर आप अपना रजिस्टेशन अनलोक कर सकते हो और बाकी की चीज़ों को आप कर सकते हो तो गाइस इस वीडियो के अंदर यही था important notice I hope guys यह जो notice है वो आपको समझ में आया होगा और गाइस अभी तक जिन भी students ने हमारा टेलिग्राम चैनल एड़ेरेट बिंग डॉक्टर नीड जॉइन नहीं किया हुआ है वो हमारा टेलिग्राम चैनल एड़ेरेट बिंग डॉक्टर नीड जॉइन करें हमारे चैनल बिंग डॉक्टर को सस्क्राइब करें जद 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 अमारी वीडियो को लाइक करें ताकि accurate information उनके दोस्तों तक पहुंच सके thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए